मकान की चाबी दी ये जरूरी नहीं है, जरूरी ये है कैसे झुग्गी में रहने वाले हमारे दिल्ली के भाई बहन, बच्चे, नौजवान एम्पावर होंगे और एम्पावर होके दिल्ली जब विश्व की सबसे खूबसूरत राजधानी बनने की ओर अग्रसर होगी तो वहां पर कोई भी बिना पक्के मकान के नहीं होगा। ये इस लड़के ने देखा है कैसे झुग्गी के बदले तमाम झूठे बावजूद वादों के बाद प्रधा-, केवल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने, केवल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने झुग्गी वासियों को मकान दिए हैं। इसी ने देखा है, इसी ने देखा है जैसे कोविड के काल में जब लोग घरों में बंद थे तो उसके बाद उनकी सेहत का ध्यान कैसे नगर निगम ने रखा है, पंद्रह हजार पार्क बनाकर। इन पंद्रह हजार पार्कों में जिम लगे हैं। इन पंद्रह हजार पार्कों में जिम लगने के बाद खूबसूरत वातावरण बनाकर प्रदूषण से मुक्ति का काम तो दिल्ली नगर निगम ने किया ही है। अब इनमें, इन पार्कों में बेहतरीन सिंथेटिक टर्फ लगाकर यही दिल्ली का लड़का जाकर लोगों को बताएगा कि दिल्ली में पंद्रह हजार पार्क नगर निगम मेंटेन करता है, पंद्रह हजार पार्क। इस दिल्ली के लड़के ने देखा है जब तमाम राजनीतिक दल अपने अपने घरों में, अपने अपने कमरों में बंद हो गए थे तो प्रधान और जब तमाम राजनीतिक दल वैक्सीनेशन के संदर्भ में दुष्प्रचार कर रहे थे, श्री Arvind Kejriwal और उनका पूरा गैंग पंद्रह साल लग जाएंगे देश में वैक्सीन लगने के लिए प्रचार कर रहे थे, तो इसी दिल्ली के लड़के ने देखा कैसे दिल्ली निवासियों को तीन करोड़ सत्तर लाख वैक्सीन नरेंद्र मोदी जी ने मुफ्त दी जब दिल्ली की सरकार ने हाथ खड़े कर दिए और तिहत्तर लाख लोगों को मुफ्त राशन देने का काम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी कर रहे हैं। तो आज आपके परिचय मुझे दिल्ली के लड़के से कराना था जो भारतीय जनता पार्टी के इस मैनिफेस्टो को, इस मैनिफेस्टो की अनेक चीजें, ये मैंने उदाहरण के लिए आपको कुछ बिंदु बताए हैं। इसके अलावा, इसके अलावा ये दिल्ली का लड़का कैसे पचास हजार रुपए की एफडी, कैसे पचास हजार रुपए की एफडी दिल्ली नगर निगम की मैटरनिटी होम में जन्म किए जाने वाली बच्ची को मिलेगी, कैसे पचास हजार रुपए गरीब विधवा की बेटी को मिलेंगे, किस प्रकार से नगर निगम के, अ, द्वारा स्थापित किए जाने वाले किए जाने वाले पैथ लैब्स में किस प्रकार से महंगे टेस्ट मुफ्त मिलेंगे, ये सब चीजें यही दिल्ली का लड़का, यही दिल्ली का लड़का ले जाकर दिल्ली की जनता को बताएगा। क्योंकि भारतीय जनता पार्टी खोखले प्रचार नहीं, सेवा के विचार के साथ काम करती है। यही दिल्ली का लड़का, यही दिल्ली का लड़का इन सब बातों को दिल्ली की जनता के सामने ले जाकर बताने वाला है। इस लड़के ने हमारे मैनिफेस्टो को बहुत गंभीरता से देखकर किन-किन मुद्दों पर पांचवीं पास मेधावी बच्ची को कैसे साइकिल मिलेगी, कैसे दिल्ली प्रदूषण मुक्त होगी, दिल्ली में पार्किंग कैसे बनेगी, तो यही दिल्ली का लड़का उस विकास के विचार का, उस विकास के से, विकास का, सेवाभावी विकास के विचार का वाहक है। इससे परिचय कराने के लिए मैं आज आपके समक्ष उपस्थित हुआ हूं। हमारा मैनिफेस्टो जारी हुआ है, हमारा संकल्प पत्र जारी हुआ है। इस संकल्प पत्र के इन बिंदुओं को हमने इस दिल्ली के लड़के ने, जिसने इस दिल्ली के अलग-अलग चीजों को देखा है, यही दिल्ली का लड़का देख रहा है कैसे चौथे वीडियो में, कैसे चौथे वीडियो में वो पुरानी फिल्म का गाना है ना, आगे पीछे हमारी सरकार, यहां के हम हैं राजकुमार। यही दिल्ली का लड़का देख रहा है कि कैसे हमारे जेल मंत्री जेल में रहते हुए लगातार मंत्री बने हुए हैं। एक वीडियो में वो मसाज करा रहे थे, दूसरे वीडियो में वो खाना खा रहे थे, मेवे, किशमिश, चिलगोजे, फल। तीसरे वीडियो में वो जेल निरीक्षक को इंस्ट्रक्शंस दे रहे थे, और चौथे वीडियो में आज तो पूरी हॉस्पिटैलिटी जेल में उनको दी जा रही है। श्री Arvind Kejriwal जी हमेशा कहते थे, बार-बार ये कह रहे थे कि सब कुछ जेल मैनुअल के अनुसार हो रहा है, सब कुछ जेल के नियमों के अनुसार हो रहा है। तो कौन से जेल नियमों के अनुसार हो रहा है, ये दिल्ली का बच्चा पूछ रहा है, ये दिल्ली का लड़का पूछ रहा है। इसलिए दिल्ली के लड़के ने हमें बताया है, Arvind Kejriwal जी के लिए दिल्ली KGF है। जब मैंने इससे पूछा KGF क्या है, तो इस दिल्ली के लड़के ने बताया Arvind Kejriwal जी की KGF यानी दिल्ली को वो KGF मानते हैं, दिल्ली को वो केजरीवाल गोल्ड फील्ड के रूप में देखते हैं और उसके मैनेजर हैं सत्येंद्र जैन जी। इसलिए उस KGF के मैनेजर के लिए कोई अलग जेल मैनुअल KGF में बनाई गई है, उसकी चर्चा भी ये दिल्ली का लड़का आने वाले दिनों में लोगों के साथ करेगा।
जितनी भर्त्सना की जाए उतनी कम है। Arvind Kejriwal जी को आज जवाब देना चाहिए, आगे आके स्वीकार करना चाहिए कि पद का दुरुपयोग, पद के मद में किस प्रकार से सत्ता का दुरुपयोग Arvind Kejriwal जी और उनकी सरकार कर रही है, किस प्रकार से, किस प्रकार से जेल के अंदर रहकर जेल की सुरक्षा के साथ, देश की सुरक्षा के साथ खामियां और जेल की सुरक्षा के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है। आज तुरंत Arvind Kejriwal जी को, सत्येंद्र जैन को बर्खास्त करना चाहिए और खुद भी अपना इस्तीफा देना चाहिए, क्योंकि इतनी blatant misuse of power KGF के मैनेजर के लिए, इस KGF के मैनेजर के लिए इतनी ब्लेटेंट मिसयूज ऑफ पावर, यही, ये बात भी दिल्ली का ये लड़का जनता को जाकर बताएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।
आशीष जी, आप लोग कह रहे हैं कि पार्कों का हमने किया है, लेकिन Arvind Kejriwal कह रहे हैं कि हमारी सरकार आने के बाद पार्कों का और कूड़ों का समस्या का समाधान हमने किया है।
Arvind Kejriwal जी दरअसल आजकल प्राइवेट जेट में घूमते हैं, इसलिए दिल्ली में क्या-क्या हो रहा है उन्हें मालूम नहीं है। Arvind Kejriwal जी की सरकार तो पूरा समय इस बात के लिए लड़ती रही है। अगर आपको याद हो, प्रिविलेज कमेटी में नगर निगम के अधिकारियों को बुलाया गया कि तुम हमें काम नहीं करने दे रहे हो। आपको याद है ना, सौरभ भारद्वाज ने प्रिविलेज मोशन के तहत अधिकारियों को बुलाया था। तो हम तो काम नहीं कर-, एक बात उनसे पूछिए, स्पष्ट कर लें, ये जो जेल के अंदर बाहर का चक्कर है, इसने मतिभ्रम कर दिया है Arvind Kejriwal जी और उनके गैंग के लोगों में। ये मतिभ्रम की स्थिति है। कभी कहते हैं काम नहीं करने दे रहे, कभी कहते हैं हमने कर दिया। जैसे कल कह रहे थे, कल कह रहे थे ना हमें क्लीन चिट मिल गई। अरे भाई, कहना क्या चाहते हो? किसी दिन कहते हो कि ईडी, सीबीआई, जेबी संस्थाएं हैं, किसी दिन कहते हो उन्होंने क्लीन चिट दे दी। तो ये मतिभ्रम नहीं तो और क्या है? ये मतिभ्रम है Arvind Kejriwal जी का।
धन्यवाद। प्रेस वार्ता समाप्त।
दिल्ली एनसीआर की हर छोटी बड़ी खबर जानने के लिए सब्सक्राइब करें अपना पसंदीदा चैनल tv9 delhi ncr। साथ ही बेल आइकन जरूर दबाएँ, जिससे हर खबर सबसे पहले पहुँचे आप तक। फेसबुक पर हमें सर्च करें at the rate TV nine Delhi N C R. वहीं ट्विटर पर हमें फॉलो करें at the rate TV nine Delhi N C R पर और इंस्टाग्राम पर हमें फॉलो करने के लिए सर्च करें at the rate TV nine Delhi N C R.